हेलो ट्रेडर, यहाँ पे पहले मैं मेरा जो प्रॉफिट एंड लॉस है आज का वो मैं शो करता हूँ और कितने फंड लगा है इस ट्रेड के लिए वो भी मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। लगभग फोर परसेंट मेरा कैपिटल का आज मेरा प्रॉफिट हुआ है। बट आज का जो टॉपिक है वो किसी और के लॉस का, ठीक है। कोई एक ट्रेडर है जो मेरा सब्सक्राइबर है, तो मुझे ये स्क्रीनशॉट शेयर किया और क्यों लॉस हुआ वो मुझे बोला। किसी का कॉल लेके ये लॉस किया है, तो क्यों लॉस किया है और इतना लॉस क्यों हुआ है वो आज एक्सप्लेन करेंगे। तो मानो इस ट्रेडर का दो लाख कैपिटल था, ठीक है। अगर दो लाख कैपिटल है तो दो लाख कैपिटल से आप इजीली 500 या 700 क्वांटिटी का आप ट्रेड ले सकते हो नॉर्मल डे में। और एक्सपायरी में तो आप लगभग डेढ़ हज़ार का आप क्वांटिटी ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट को फॉलो करके ट्रेड करना होता है। अगर डेढ़ हज़ार क्वांटिटी से ट्रेड करोगे, दस पॉइंट आपके फेवर में जाएगा तो वहाँ पे आपको पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट दिखाई देगा। वो पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट देखते हुए तो आप बहुत खुश हो जाओगे। आपको तो लग रहा है पच्चीस हज़ार आपको प्रॉफिट कमाओगे और नेक्स्ट ट्रेड करोगे, तो वहाँ पे आपका पच्चीस हज़ार प्रॉफिट करना कुछ ख़राब बात नहीं है, अपने प्रॉफिट को इंक्रीज़ करना कुछ गलत बात नहीं है। लेकिन मानो आपको बीस हज़ार का लॉस हो जाए तो उस बीस हज़ार लॉस को आप रिकवर के चक्कर में पचास हज़ार लॉस कर देते हो और एंड तक पचास हज़ार लॉस एक लाख लॉस में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे इस ट्रेडर को सेम 1.75 लाख, पौने दो लाख लॉस हो चुका है और उसका कैपिटल था लगभग दो लाख बीस हज़ार के करीब। ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट ख़त्म हो गया, एट्टी टू एट्टी फाइव परसेंट। क्योंकि ऐसे ट्रेडर अपने लॉस को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है। मानो आपके पास दो लाख कैपिटल है, दो लाख ट्रेडिंग कैपिटल जिस पैसों से आप ट्रेड करते हो, तो आप अगर ऑप्शन बायर हो मैक्सिमम एक दिन में टेन परसेंट रिस्क लेना होता है। जितना भी कैपिटल हो पूरा का पूरा रिस्क मत लो भाई। अगर मानो आपके पास एक लाख है आपके डीमैट में, बट आप ओनली फोर्टी थाउजेंड से ट्रेड कर रहे हो, एक लाख रहते हुए भी आपको लग रहा है मुझे फोर्टी थाउजेंड से ट्रेड करना है, तो आपको दिन का रिस्क का लिमिट मैक्सिमम चार हज़ार होना चाहिए। तो चालीस हज़ार से अगर ट्रेड कर रहे हो और यहाँ पे आप सात हज़ार या आठ हज़ार आप प्रॉफिट कर रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन प्रॉफिट जितना देर मार्केट चलेगा बट आपका लॉस फिक्स्ड रहना चाहिए या इससे भी कम। टेन परसेंट से ज़्यादा मैं एक दिन में लॉस नहीं लूँगा।
अगर आप थर्सडे में सत्तर अस्सी रुपए का जो प्रीमियम है ऑप्शन bank nifty में, वो ज़्यादा लॉट लेके सोच रहे हो आप प्रॉफिट करोगे, वो बिल्कुल भी नहीं। अगर आपका स्ट्रेटेजी गलत है वहाँ पे लॉस इंक्रीज होगा। आपका अगर मनी मैनेजमेंट गलत है तो वहाँ पे लॉस इंक्रीज होगा, प्रॉफिट नहीं। आप एक हफ्ते या एक मंथ में जो प्रॉफिट करोगे धीरे धीरे, वो मार्केट एक ही झटके में लेके चला जाएगा या एक ही ट्रेड में लेके चला जाएगा। आपको रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रांगली फॉलो करना होगा। आपका ट्रेड कोई प्रोवाइड किया या कोई टेलीग्राम चैनल ने देखा या खुद ट्रेड लिया, तो इसका कुछ अंतर नहीं है। आपको किसी भी हालत पे आपका मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना ही है। आपका क्वांटिटी साइज बिना मतलब के इंक्रीज मत करो, रिस्क को मिनिमम रखो। ऐसा नहीं आज थर्सडे है पूरा का पूरा फिफ्टी परसेंट आप रिस्क ले रहे हो अपना कैपिटल का। आपके ट्वेंटी के या फिफ्टी के कुछ भी प्रॉफिट हो, थर्टी के प्रॉफिट हो, कोई बात नहीं, प्रॉफिट इंक्रीज होगा चलेगा, बट आपने रिस्क जो है वो मिनिमम रखना है। मानो आपने सोच लिया पंद्रह हज़ार मुझे रिस्क लेना है, अगर आपका पंद्रह हज़ार लॉस आपको दिखाई दे रहा है आपका पिनल पे, तो वहाँ पे आपको ट्रेडिंग स्टॉप करना है। बार बार उस लॉस को रिकवर के चक्कर में मार्केट में ज़्यादा लॉस मत दो। थर्सडे को मैक्सिमम न्यू ट्रेडर के साथ ऐसा होता है, वो अपना कैपिटल का आधा या आधे से भी ज़्यादा मार्केट को दे देता है। कोई बात नहीं, आज मेरा लॉस हो गया, नेक्स्ट डे मैं ट्रेड करूंगा, नेक्स्ट डे मैं प्रॉफिट करूंगा, इस लॉस को रिकवर करूंगा। आज ही इस लॉस को रिकवर के चक्कर में पूरा कैपिटल को मत गवाओ। जैसे यहाँ पे देखो, दो लाख से ट्रेड कर रहा था, दो हज-, बीस हज़ार का लॉस था, वो बीस हज़ार लॉस को रिकवरी के चक्कर में एक लाख सत्तर हज़ार चला गया। तो ऐसे मत करो, मनी मैनेजमेंट रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करके देखो। स्ट्रैटेजी बाद में आता है, पहले मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट आता है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करना। आप लोग वीडियो देखते हो बट लाइक नहीं करते हो, प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को।